हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं संगीता स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को SOCIOLOGY से रिलेटेड एग्जाम के प्रिपरेशन करवाए जाते हैं। आज के पहले की क्लास में हम लोगों ने देखा था समाजशास्त्र का उसका अर्थ और उसकी परिभाषा। और ये जो क्लास है ये आपका ग्रेजुएशन लेवल के लिए, आपके पीजीटी एग्ज़ाम के लिए आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। ग्रेजुएशन एग्ज़ाम के लिए तो रहेगा ही, क्योंकि ये पूरी तरह से बीए का सिलेबस हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। और पीजीटी का जो अगर आप सिलेबस देखिएगा तो उसका जो सिलेबस दिया हुआ है वो आपका NCERT basic से लेकर आपको एडवांस लेवल तक पढ़ना होगा, जिसमें इंटर, ग्रेजुएशन और एमए लेवल के SOCIOLOGY को कंप्लीट करना होगा। तो चलिए उसी से रिलेटेड हम लोग आज डिस्कस करेंगे समाजशास्त्र का अध्ययन क्षेत्र और ये जो अध्ययन क्षेत्र है ये क्यों इम्पोर्टेंट हो जाता है तथा इसके कितने रूप हैं, इसके कौन कौन से संप्रदाय हैं हम लोग देखते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है समाजशास्त्र की विषय वस्तु एवं उसके अध्ययन क्षेत्र, यानी subject matter and scope of sociology. तो समाजशास्त्र की विषय वस्तु एवं अध्ययन क्षेत्र को हम लोग इसके अंतर के माध्यम से समझ सकते हैं। समाजशास्त्र की विषय वस्तु का तात्पर्य उन निश्चित विषयों से है जिसका अध्ययन समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। तो हम लोग सोसाइटी में SOCIOLOGY के अंतर्गत किसका किसका अध्ययन करते हैं? सामाजिक संबंध का अध्ययन करते हैं, विचलन, एकीकरण, इन सभी चीज़ों का हम लोग अध्ययन करते हैं, जिसके लिए हम लोग को समाजशास्त्र एक अलग विषय वस्तु की आवश्यकता महसूस हुई। जबकि अध्ययन क्षेत्र का जो तात्पर्य उन संभावित सीमाओं से है जहां तक समाजशास्त्र के किसी विषय का अध्ययन किया जा सकता है, जैसे किसी तरह के सामाजिक संबंधों का अध्ययन हो या उसके अध्ययन क्षेत्र को दर्शाता है। हम लोग कोई भी सोसाइटी के अंतर्गत जो कुछ भी चल रहा है उसका अध्ययन किससे हम लोग करते हैं, तो समाजशास्त्र विषय के अंतर्गत ही करते हैं। समाजशास्त्र का जो विषय क्षेत्र है उसको विद्वानों ने दो भागों में बांटा है। ऐसे तो बहुत सारे विद्वान थे जिनके अपने अपने उनके मत अलग थे, उनकी विचारधाराएं अलग थे, लेकिन मेनली इसे दो भागों में बांटा गया। पहला है स्वरूपात्मक, जिसे विशिष्टात्मक संप्रदाय भी बोला जाता है, और सेकंड है समन्वयात्मक संप्रदाय। स्वरूपात्मक जिसे फॉर्मुलेटिक स्कूल बोला जाता है, इसके जो समाजशास्त्री हैं इसमें सिमेल, वीरकांत, वाॅनवीज, मैक्स वेबर, Burgess, Tornet, वुगल, रॉस, पार्क आदि आते हैं। और वे किस पे बल देते हैं, तो वे सामाजिक संबंधों के स्वरूपात्मक पक्ष पर बल के देने के कारण इसे स्वरूपात्मक संप्रदाय कहा जाता है। और स्वरूपात्मक संप्रदाय की जो विचारधारा है इससे समाजशास्त्रियों ने क्या बताया कि जैसे अन्य विज्ञान है, जैसे हो गया आपका राजनीति शास्त्र हो गया, भूगोल हो गया, अर्थशास्त्र हो गया, इतिहास हो गया, भौतिक शास्त्र हो गया, रसायन शास्त्र आदि की बात ही समाजशास्त्र भी क्या है, एक स्वतंत्र एवं विशेष विज्ञान की बात कौन करता है, तो स्वरूपात्मक संप्रदाय के अंतर्गत किया जाता है।
और जो समन्वयात्मक संप्रदाय के समाजशास्त्री हैं, जिसमें कि सोरोकिन, दुर्खीम, हॉबहाउस, जिसे कि सिंथेटिक स्कूल भी बोला जाता है, इसमें जो समाजशास्त्री हैं उनका मानना है कि हम लोग कोई भी चीज़ का जो अध्ययन कर रहे हैं, जैसे सामूहिक प्रतिनिधानों का ही अगर हम लोग अध्ययन कर रहे हैं तो पूरे समूह में हम लोग अध्ययन करेंगे और समूह के लोगों के कौन कौन से विचार हैं, उसके भावनाएं क्या हैं, इन सभी का समन्वयात्मक रूप में जो अध्ययन किया जाएगा उसे समन्वयात्मक संप्रदाय के अंतर्गत कहा जाता है। तो स्वरूपात्मक संप्रदाय क्या है? समाजशास्त्र का एक विशेष विज्ञान है जिसमें कुछ विशेष प्रकार के सामाजिक संबंधों का अध्ययन होना चाहिए। और समन्वयात्मक संप्रदाय के अनुसार समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान है एवं सामाजिक संबंधों या समाज का समग्रता के रूप में एक समन्वयात्मक रूप में अध्ययन करता है। तो हम इसके अगर विचारों को देखें तो स्वरूपात्मक संप्रदाय के अंतर्गत जो समाजशास्त्री आते हैं, जैसे सिमेल महोदय, इनके अनुसार क्या बोल रहा है कि समाज के अंतर्गत जो भी घटनाएं घटित हो रही हैं वो दो प्रकार से घटित हो रही है और उस घटनाओं को हम लोग दो पक्ष के रूप में देख सकते हैं। एक स्वरूप उसका फॉर्म कैसा है और उसका अंतर्वस्तु कैसा है, यानी उसका कंटेंट कैसा है। तो स्वरूप का अध्ययन अंतर्वस्तु से पृथक कर स्वतंत्र रूप में किया जा सकता है, क्योंकि जो सभी सामाजिक विज्ञान में अंतर्वस्तु पक्ष का अध्ययन करता है, लेकिन किसी भी विज्ञान द्वारा स्वरूप का अध्ययन संभव नहीं होता है। इसलिए समाजशास्त्र को क्या बोला गया है कि ये जो समाज के अंतर्गत जो चीज़ें घटित हो रही, जैसे संघर्ष हो रहा है, सहयोग हो रहा है, तो उसके स्वरूप का अध्ययन कौन करेगा? समाजशास्त्र करेगा। इसलिए एक शब्दों में बात की जाए, एक परिभाषा में बात की जाए तो सिमेल के अनुसार समाजशास्त्र का स्वरूप का ही अध्ययन करना चाहिए। नेक्स्ट जो हमारे थिंकर है मैक्स वेबर जी, उनके अनुसार समाजशास्त्र सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन करता है। सामाजिक क्रिया यानी सोशल एक्शन का बात कौन करते हैं, ये आपका कीवर्ड हो गया। तो सोशल एक्शन का बात करते हैं मैक्स वेबर जी। और सामाजिक क्रिया से वेबर का तात्पर्य है कि वह क्रिया, वह काम जो दूसरे लोगों के व्यवहार को प्रभावित करता है। हम सोसाइटी के अंतर्गत जो काम करते हैं और हमारे काम से, हमारी क्रिया से अगर कोई व्यक्ति प्रभावित होता है तो वो व्यवहार और वह क्रिया जो अर्थपूर्ण हो। ऐसा नहीं है कि हम ऐसे ही बैठे हुए फ़ोन पे बात कर रहे हैं तो वो कोई अर्थपूर्ण हो। हम जो भी काम कर रहे हैं, जो भी क्रिया कर रहे हैं, वो एक दूसरे के लिए अर्थपूर्ण होना चाहिए। जैसे इन्होंने इसकी परिभाषा देते हुए बताया है कि वेबर जी के अनुसार एक तरफ से की गई क्रिया को सामाजिक क्रिया नहीं माना जाता है। जैसे मान लीजिए जादूगर का जादू का खेल दिखाना या पूजा करना, ये सामाजिक क्रिया नहीं माना जाएगा। क्यों माना नहीं जाएगा? क्योंकि वो जब तक उसके खेल को कोई दूसरा व्यक्ति नहीं देखता है, उसके व्यक्ति के साथ अंतर संबंध नहीं बनता है, तो वो सामाजिक क्रिया के अंतर्गत नहीं कहलाएगा। इसलिए सामाजिक क्रिया का अध्ययन द्वारा समाजशास्त्र को एक विशेष विज्ञान बनाने की बात कौन करते हैं? मैक्स वेबर जी करते हैं।
वीरकांत भी एक महान समाजशास्त्री थे। उनके अनुसार समाजशास्त्र माने जो मनुष्य का मानसिक संबंध है उसका अध्ययन करता है, जो एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से अथवा समूह से बांधता है। इस तरह व्यक्तियों के बीच के संबंध जैसे प्रेम, घृणा, असंतोष आदि संबंधों के द्वारा होता है और उसके द्वारा जो सहयोग एवं विरोध संभव होता है, इसके बारे में बात करते हैं वीरकांत महोदय। उनके अनुसार समाजशास्त्र के द्वारा सिर्फ इसी तरह का संबंध का अध्ययन सोसाइटी के अंतर्गत किया जाता है। ये मेनली जो सामाजिक संबंध है उस पर बात करते हैं। वाॅनवीज जी के अनुसार समाजशास्त्र एक विशिष्ट सामाजिक विज्ञान है जो कि सामाजिक संबंधों के स्वरूप का अध्ययन करता है, स्ट्रक्चर का अध्ययन करता है और यह विशिष्ट क्षेत्र है। तो वाॅनवीज जी ने सामाजिक संबंधों की बात की है, सोशल रिलेशंस की बात की है और इसके अंतर्गत उन्होंने 650 स्वरूपों की बात करते हैं। ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये लाइन आता है एग्जाम में। सेकंड हमारे थिंकर है टॉनिज महोदय। टॉनिज जी के अनुसार समाजशास्त्र शुद्ध एवं स्वतंत्र विज्ञान है। सामाजिक संबंधों के स्वरूपों के आधार पर टॉनिज ने समाज को दो भागों में विभाजित किया है, जेमेनसॉफ्ट और जेसेलसॉफ्ट। तो जेमेनसॉफ्ट का मतलब होता है समुदाय और जेसेलसॉफ्ट का मतलब होता है समिति। टॉनिज के अनुसार समाजशास्त्र का उद्देश्य इन्हीं दो तरह की श्रेणियों के अंतर्गत सामाजिक संबंधों के स्वरूपों का अध्ययन करता है। तो इनकी आलोचना कौन करते हैं? सोरोकिन महोदय करते हैं और वो आलोचना करते हुए कहते हैं कि भौतिक वस्तुओं के अंतर वस्तु बदलने पर स्वरूप में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। अगर भौतिक वस्तु का अंतर वस्तु तो उसके स्वरूप में थोड़ी चेंज आएगा, लेकिन ऐसा समाज में नहीं होता है। हम किसी सामाजिक संरचना को नहीं जानते, लेकिन उसके सदस्य में परिवर्तन हो लेकिन उसके स्वरूप में परिवर्तन ना हो। उदाहरण के लिए यदि अमेरिकी समाज में अमेरिकी लोगों के बाद चीनी समुदाय या अफ्रीका के बुशमैन के लोग आ जाए तो अमेरिकी समाज का स्वरूप कोई बदलाव नहीं होगा। स्वरूप तो उसका वैसे ही है ना, उसके कहीं भी जाकर रहो, जैसे भारत है, भारत का जो स्वरूप है, बाहरी जो स्ट्रक्चर है, अगर विदेशी लोग आकर थोड़ी इसका स्वरूप कुछ चेंज हो जाएगा, इसके स्वरूप में तो परिवर्तन नहीं होगा जब तक कोई बड़ा परिवर्तन देखने को नहीं मिले। फिर सेकंड जो हमारा स्वरूप है समाजशास्त्र का जो अध्ययन क्षेत्र है वो है समन्वयात्मक, जिसे सिंथेटिक स्कूल बोला जाता है। इस समाजशास्त्र के मुख्य जो विचारक है वे है दुर्खीम, सोरोकिन, हॉबहाउस, गिन्सबर्ग। इन विद्वानों का मत था कि समाजशास्त्र के विभिन्न भाग एक दूसरे से संबंधित एवं आत्मनिर्भर है, इसलिए समाजशास्त्र में संपूर्ण समाज का सामान्य अध्ययन आवश्यक हो जाता है। दुर्खीम जी के अनुसार जो सामाजिक तथ्य है, जो सोशल फैक्ट है, जैसे मान लीजिए परंपरा हो गए, लोकाचार हो गए, प्रथा, ये सभी क्या करे समाज के कुछ सामूहिक विचारधाराओं पे बनी है, जिसे सामाजिक जो सामूहिक प्रतिनिधि है उसको क्या करता है, अध्ययन करता है। तो इसलिए दुर्खीम महोदय कहते हैं कि समाजशास्त्र सामूहिक प्रतिनिधान का विज्ञान है। ये परिभाषा आता है तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है।
नेक्स्ट हमारे जो थिंकर है सोरोकिन महोदय, इनके विचार के अनुसार प्रत्येक सामाजिक विज्ञान एक दूसरे पर किसी न किसी रूप में निर्भर है। समाजशास्त्र इन्हीं पारस्परिक संबंधों के पक्षों का अध्ययन करता है। सोरोकिन ने इसे उदाहरण देके समझाया। जैसे देखिए, जो आर्ट सोसाइटी के अंतर्गत क्या है, आर्थिक संबंध है, राजनीतिक संबंध है, धार्मिक संबंध है, वैज्ञानिक संबंध और मन। तो इसमें उन्होंने ABCD करके इसका बताया है कि किस प्रकार से। जैसे देखिए, आर्थिक संबंध में ABCDEF है, फिर राजनीतिक संबंध में ABCGHI है, धार्मिक संबंध में ABCJKL है, वैज्ञानिक संबंध में ABCMNO है, मनोरंजनात्मक संबंध में ABCPQR है। तो ये ABC जो है ये हर एक संबंध में हमें देखने को मिल रहा है। अर्थात जो ABC है वो ऐसे तत्व है जो सभी विषयों में विद्वान है। तो सोरोकिन के अनुसार समाजशास्त्र इन्हीं सामान्य तत्वों का अध्ययन करता है। किसका अध्ययन करता है? ये सामान्य करता है कि हर एक चीज़ में वो देख, इसलिए इसको समन्वयात्मक रूप में बात कौन करते हैं? सोरोकिन महोदय। उनके अनुसार समाजशास्त्र की जो विशेष क्षेत्र के अंतर्गत सामान्यता एवं विशिष्टता दोनों हमें देखने को मिलती है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि स्वरूपात्मक विशिष्टात्मक संप्रदाय क्या है। मेनली आप लोगों को याद रखना होगा कि समाजशास्त्र का जो विषय वस्तु है वो दो है, दो अध्ययन क्षेत्र, स्वरूपात्मक विशिष्टात्मक एक ही चीज़ हो गया, और समन्वयात्मक। स्वरूपात्मक में उसको विशेष विज्ञान का रूप माना गया है। इसके अंतर्गत सिमेल, वीरकांत, वाॅनवीज, मैक्स वेबर, बर्गेस, टॉनिस, बुगल, रॉस ये सब आ जाएंगे। और जो जनरल साइंस की बात कर रहे हैं SOCIOLOGY को, उसके अंतर्गत आपका आ जाएंगे सोरोकिन, दुर्खीम, हबहाउस, गिन्सबर्ग, ये आ जाएंगे। तो I hope आप लोगों को आज की क्लास से हेल्पफुल लगी होगी। इसी प्रकार से मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का thank you.